गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे अप्रूवल, लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन ऑफ फैक्ट्रीज़ की। हालाँकि लास्ट में दो वीडियोस हम बना चुके हैं इस बारे में और हम फैक्ट्रीज़ के बारे में बात कर चुके हैं, वर्कर्स के बारे में बात कर चुके हैं, Factory के कुछ प्रोविजंस के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से Factory को स्टार्ट किया जाता है, उसके लिए किस तरीके से हमें परमिशन लेनी है या लाइसेंस लेना है या उसको रजिस्टर करवाना है, तो क्या प्रोसेस रहेगी, अब हम वो स्टार्ट करेंगे। तो अगर कोई भी पर्सन अगर Factory लगाना चाहता है, Factory इस्टेब्लिश करना चाहता है, तो उसके लिए उसे सबसे पहले अप्रूवल लेना होगा प्रॉपर अथॉरिटी से। अप्रूवल के साथ साथ लाइसेंस, अगर मान लीजिए प्रॉपर लाइसेंस की वहाँ रिक्वायरमेंट है तो लाइसेंस भी उसको मिलना लेना पड़ेगा और उसको अपनी Factory को रजिस्टर भी कराना पड़ेगा। इसके पीछे रीज़न यही है कि आ, कोई भी आ, इस तरीके की Factory स्टार्ट करने से पहले जब अप्रूवल लिया जाता है तो बहुत सारे प्रोविज़न्स हैं जो चेक किए जाते हैं कि वो Factory के ऑनर ने या ऑक्यूपायर ने उनको फॉलो किया है या नहीं किया है। इससे ये आइडिया लग जाता है अथॉरिटीज़ को कि क्या इस Factory को अच्छे ढंग से चलाया जाने वाला है, क्या सभी नॉर्म्स को फुलफ़िल किया गया है, क्या वर्कर्स की सेफ्टी या हेल्थ या वर्किंग कंडीशन से रिलेटेड जो रूल्स हैं वो सही ढंग से बनाए गए हैं, क्या कोई पॉलिसी मेंटेन की गई है। तो ये इसलिए इसकी अप्रूवल या लाइसेंसिंग या रजिस्ट्रेशन का जो है वो होना कंपलसरी रखा गया है। ठीक है, तो ऑब्वियसली जो गवर्नमेंट है अगर या जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, अगर उन्हें ये लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गलत हो रहा है या कहीं कुछ प्रोविजंस फॉलो नहीं किए गए हैं या कोई अरेंजमेंट्स नहीं किए गए हैं, तो मे बी वो अप्रूवल देने से मना कर सकती है। ठीक है, हालाँकि उसके अगेंस्ट अपील भी हो सकती है, पर मना करने का जो क्राइटेरिया है वो यही रहेगा कि चेक किया जाएगा कि किस तरीके से वो प्रोविजंस को लागू कर रहे हैं। ठीक है, तो जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके पास अधिकार है कुछ प्रोविजंस बनाने का, अप्रूवल से रिलेटेड या लाइसेंसिंग या फिर रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, वो देख लेते हैं हम। तो Factory को सेटअप करने के लिए क्या-क्या प्रोविजंस फॉलो करने हैं, वो सबसे पहले है कि हमें एक परमिशन लेनी होगी और परमिशन हमें ऑब्वियसली रिटर्न में लेनी होगी प्रॉपर अथॉरिटी से, जिसमें हम अपनी Factory के बारे में एक प्लान, जो हमारी योजना है उसके बारे में हम लिखेंगे या बताएंगे। ठीक है, उसके अलावा कि जो हम अपना प्रपोजल देंगे उसमें हम ये भी बताएँगे कि किस तरीके से हम अपनी कंडीशंस को फुलफ़िल करने वाले हैं या अभी तक हमने क्या-क्या अचीव कर लिया है कंडीशन के पार्ट पे, और अगर कोई फ़ीस है तो हमें वो फ़ीस भी डिपॉजिट करानी पड़ेगी। अब बात आता है दूसरे स्टेप की, next that is acceptance of licensing and registration. मतलब क्या है कि हमने एप्लीकेशन दे दी, राइट, अब सामने वाली अथॉरिटी के हाथ में है कि वो हमें इसके लिए एक्सेप्टेंस देती है या नहीं देती है। और एक्सेप्टेंस देने का प्रोविज़न यही है कि आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस के साथ जो है वहाँ रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजोगे, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट को, या जिस भी एरिया में आप Factory लगाना चाहते हैं, अगर वहाँ कोई चीफ इंस्पेक्टर है उसको भी आप भेज सकते हो। और उसके अलावा अगर आपकी एप्लीकेशन को या तो फिर वो मना कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे, या अगर वो जवाब नहीं देते and you wait for three months में, मिनिमम थ्री मंथ्स आपको वेट करना है, थ्री मंथ्स वेट करने के बाद भी कोई जवाब नहीं आता है तो it is assumed that you have you are allowed to start your factory, right. तो आपका प्रपोजल जो है वो एक्सेप्ट हो गया है, ये मान लेना है हमने। फिर है अपील अगेंस्ट रिफ्यूज़ल। मान लीजिए रिफ्यूज़ कर दिया गया है कि आपको इजाज़त नहीं मिली Factory लगाने की, तो आप इस अपी-, इस, इसके लिए आप अपील कर सकते हो। मान लीजिए चीफ इंस्पेक्टर ने मना कर दिया तो आप उसके अगेंस्ट अपील कर सकते हो स्टेट गवर्नमेंट में, और अगर स्टेट गवर्नमेंट ने डिनाई कर दिया है तो आप उसके अगेंस्ट कर सकते हो सेंट्रल गवर्नमेंट में, ठीक है। अब बात आती है कि मान लीजिए Factory लगाने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ नई Factory ही हम स्टार्ट करेंगे तो हमें ये परमिशन चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हमें Factory को एनहांस करना है, बढ़ाना है, जैसे कहते हैं ना कि उसका दायरा बढ़ा देना। तो अगर हमको Factory को आ, ए, सिर्फ इंस्टॉल इंस्टॉल तो हम कर चुके हैं, लेकिन अब हम उसको एक्सपेंड करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, राइट, तो उसके लिए भी हमको ये सारा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि मान लीजिए एक मशीन टूट फूट गई और आपने उसकी जगह दूसरी मशीन रखवा दी या नई खरीद ली, उसका मतलब Factory के एनहांसमेंट से नहीं है, वो तो जस्ट एक रिप्लेसमेंट है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ नई मशीनरी लेकर आना वो कोई Factory का एक्सपेंशन नहीं कहलाएगा, ठीक है। कई बार क्या होता है कि हमने कुछ नई मशीनें ले ली, अब नई मशीनें लेने से क्या हुआ कि जो आपने Factory की बिल्डिंग है उसका आपने एरिया तो बढ़ाया नहीं, आपने क्या किया कि वही मशीनें सेट की तो जहाँ वर्कर बैठकर काम किया करते थे अब उनको स्पेस थोड़ा सा कंजस्टेड हो गया। <clears throat> यहाँ आपको परमिशन लेनी पड़ेगी क्योंकि आपने क्या किया है, आपने उनकी वर्किंग कंडीशन को थोड़ा सा टाइट कर दिया है। <clears throat> आपने उनकी जो एक तरीके से देखो बैठकर काम करना या एक प्रॉपर प्लेस पर काम करना, ये भी तो उनकी वर्किंग कंडीशन का ही एक पार्ट है ना। अगर आप उनको कंफर्टेबल एरिया नहीं प्रोवाइड कर सकते तो वो किस तरीके से काम करेंगे। तो अगर आप बहुत ज़्यादा मशीनरी ऐड कर रहे हो और पुरानी बाहर नहीं कर रहे हो, इसका मतलब तो ये एक्सपेंशन ही माना जाएगा फिर तो। क्योंकि वहाँ पर तो आपने जो चेंजेस किए हैं तो चेंजेस का मतलब तो फिर वर्कर्स की जो सिटिंग का जो प्लेस है उसको आपने रिड्यूस कर दिया है। या कई बार ऐसा भी होता है हमने आर्टिकल बदल दिया, हमने रॉ मटेरियल चेंज कर दिया, अब नए रॉ मटेरियल में क्या है कि कुछ पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है या वर्कर्स की हेल्थ के ऊपर कोई इशू आ रहा है, यहाँ ये चीज़ें भी इम्पोर्टेंट है, इनके लिए भी अप्रूवल लेनी पड़ेगी हमें, ठीक है। तो जो भी ऑक्यूपायर होता है उसकी लाइबिलिटी होती है कि एक तो वो अप्लाई करे इसके लिए एप्लीकेशन दे, और दूसरा जो भी फीस वगैरह है वो जमा कराए और जो भी प्रोविजन है उनको फॉलो करे, अदरवाइज़ उसको उसके ऊपर पेनल्टी लग सकती है, ठीक है। तो जो भी मशीनरी यूज़ की जानी है या यूज़ की जा रही है, उसका डिज़ाइन, जो आर्टिकल यूज़ कर रहे हैं या रॉ मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, जो जगह है जिस एरिया में वो काम कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें जो है इस दायरे में आती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा नोटिस बाय ऑक्यूपायर। तो अब ऑक्यूपायर ने एप्लीकेशन दे दी और पंद्रह दिन पहले, मतलब जब वो ऑक्यूपाई कर लेगा, यानी कि उसने Factory का काम स्टार्ट कर दिया, उससे ठीक पंद्रह दिन पहले मतलब उसको क्या करना होगा, विद इन, मतलब आप कह सकते हो कि कम से कम पंद्रह दिन पहले उसको कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो किसको देनी है, जो भी चीफ इंस्पेक्टर है या जो स्टेट गवर्नमेंट है उसको क्या क्या देनी है इन्फॉर्मेशन। एक तो Factory का नेम, लोकेशन, ऑक्यूपायर का नेम, एड्रेस, ऑनर का नेम, एड्रेस, और वो एड्रेस जहाँ पर Factory के साथ पत्र व्यवहार यानी कॉरेस्पॉन्डेंस किया जा सकता है। और उसके अलावा अगर Factory पहले से ही चल रही है तो किस तरीके के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की गई है पिछले बारह महीनों में, या अगर नई Factory आप लगा रहे हो या फिर आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कोई चेंज कर रहे हो तो नेक्स्ट फ्यूचर में यानी कि नेक्स्ट कमिंग ट्वेल्व मंथ्स में आप किस तरीके की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है वो करने वाले हो। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है, मतलब किसको देनी है, ऑक्यूपायर को देनी है, स्टेट गवर्नमेंट को। और उसके अलावा मैनेजर का नाम, अगर कोई मैनेजर लगा रखा है तो उसका नाम, एड्रेस, कितने वर्कर काम पर लगा रखे हैं उसके, उनके बारे में बताना पड़ेगा हमें, ठीक है। और लॉ, जब ये लॉ स्टार्ट हुआ था तो उस समय जो फैक्ट्रीज थी उनको तीस दिन के अंदर अंदर ये सारी कार्रवाई करनी थी, लेकिन अब तो खैर काफ़ी हम आगे आ चुके हैं। अभी आपको जो है ऑक्यूपाई करने से ठीक पंद्रह दिन पहले से ये काम करना होता है, ठीक है। कोई भी सीजनल Factory है जिसमें कम 180 दिन से कम टाइम के लिए काम होता है, उसे हम सीजनल Factory कह सकते हैं, यानी मैन्युफैक्चरिंग कम होती, कम टाइम के लिए होती है, तो उनको जो है ये इन्फॉर्मेशन जो है वो तीस दिन के अंदर अंदर देनी है मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होने करने से पहले। अगर मान लीजिए कोई मैनेजर लगाया गया है, उस मैनेजर के बारे में भी इंफॉर्मेशन हमें जो है वो चीफ इंस्पेक्टर को देनी पड़ेगी। और अगर मान लो कोई मैनेजर नहीं लगाया तो ऑब्वियसली जो ऑक्यूपायर है वही मैनेजर है और उसका नाम और एड्रेस तो हमने देना ही देना है, ठीक है ना। और ये सारी चीज़ों का जो मकसद है देने का इंफॉर्मेशन, उसका मकसद यही है कि Factory में कौन काम कर रहा है और कौन चला रहा है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अल्टीमेट कंट्रोल किसका है ये यहाँ से पता लग जाता है जब उस, उनके पास इंफॉर्मेशन जाती है। Next is general duties of the occupier. अब ऑक्यूपायर की जनरल ड्यूटीज़ क्या क्या हैं? जनरल ड्यूटीज़ तो यही है कि वो सारे प्रोविज़न जो हेल्थ से, प्रोटेक्शन से, सेफ्टी से, वर्किंग कंडीशन से रिलेटेड है उनको फॉलो करे और जो भी कंडीशंस हैं उनको पूरा करे, ठीक है। इंश्योर करे कि उनकी हेल्थ पर कोई भी गलत उसका असर ना हो, ठीक है। General duties of manufacturer as regards articles. अब देखिए जो भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है या जो मैन्युफैक्चरर है वो किस तरीके का मटेरियल इस्तेमाल कर रहा है। कई बार क्या होता है कि रॉ मटेरियल ऐसा होता है कि जिसमें बड़ा धुआँ निकलता है, डस्ट निकलती है, which is not good for workers, which may be harmful for their health. So कुछ डेंजरस आर्टिकल्स भी होते हैं। केमिकल्स का इस्तेमाल मान लो हम कर रहे हैं तो केमिकल्स तो बहुत ऐसे ख़तरनाक केमिकल्स, आपने भोपाल का गैस कांड सुना होगा जो जिसमें बहुत सारे मज़दूर और आसपास के एरिया के जो लोग हैं वो काफ़ी अफेक्ट हुए थे बुरी तरह से, और बहुत सारे लोग आज भी ब्लाइंड भी हैं और हैंडीकैप्ड भी हो चुके हैं। कई लोग की डेथ हो गई थी। वो इसका क्या था, वो यही रीज़न था कि वहाँ पे इस तरीके के केमिकल्स इस्तेमाल होते थे और सुरक्षा के कोई ख़ास इंतज़ाम थे नहीं, जिसकी वजह से इतना बड़ी, इतनी बड़ी दुर्घटना हुई। तो ये जो हम बात कर रहे हैं ना कि मैन्युफैक्चरर किस तरीके का आर्टिकल इस्तेमाल कर रहा है, क्या प्रोसेस इस्तेमाल हो रही है, आ, क्या उनके लिए अरेंजमेंट्स किए गए हैं उनकी प्रोटेक्शन के लिए, आप जो है आर्टिकल किस तरीके से यूज़ करोगे, क्या प्रोसेस रहेगा, ये सारी चीज़ें जो हैं वो वो सेफ़ होना है होगा या नहीं होगा, उसमें रिस्क फैक्टर कितना है, तो ये सारा इम्पॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, हम कोई भी आर्टिकल या कोई मशीनरी है मान लीजिए हम बाहर से मंगवा रहे हैं, अगर मान लीजिए आर्टिकल की हम बात करें, कोई प्रोडक्ट है या कोई रॉ मटेरियल है जो हम बाहर से मंगवा रहे हैं अपनी Factory में इस्तेमाल करने के लिए, तो जो भी पर्सन इंपोर्ट कर रहा है उसकी ये ड्यूटी है कि वो चेक करे कि उस मटेरियल को बनाने में जो जिस जिस भी कंट्री से आपने मंगवाया है उस कंट्री में क्या वो सारे स्टैंडर्ड्स फॉलो किए गए हैं जो इंडिया में किए जाते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ पर हमें ये पॉज करके सोचना होगा कि ये चीज़ ठीक नहीं है और हमें इसको वापस अपने ट्रैक पर लाना होगा, ठीक है।
तो कुल मिलाकर हमारा जो मकसद है या ऑक्यूपायर का जो इन्फॉर्मेशन देने का मकसद है वो यही है कि वर्कर्स जो काम कर रहे हैं, जो हमारी मैन पावर है, वो प्रोटेक्टेड रहे, सेफ रहे, हेल्दी रहे, हार्मलेस रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम और डिस्कशन डिस्कशन लेंगे और Factory एक्ट के बारे में बात करेंगे। Thank you so much, bye bye, take care.